क्या Pakistan की सरकार को अमेरिका मान्यता नहीं देगा और आखिरकार ऐसा क्यों करेगा? तो वहीं दूसरी तरफ सऊदी अरब ने Pakistan नहीं बल्कि भारत को चुना है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। Pakistan में जिस तरीके से चुनाव हुए हैं, उस चुनाव को लेकर बहुत सारी चीजें दुनिया भर में चल रही हैं। Pakistan में चुनाव हिंसा और कंगाल अर्थव्यवस्था के साए में हुआ है। पूरे दिन मोबाइल फोन सेवा और इंटरनेट बंद रहा है। इससे आम लोगों को, यहाँ तक कि मीडिया को भी चुनाव के बारे में सही जानकारी मालूम करने में नाकामयाबी मिली है। लोगों ने इसके बावजूद मतदान केंद्रों पर जाकर अपना वोट डाला, लेकिन नवाज शरीफ की पार्टी को छोड़कर सभी पार्टियों ने मोबाइल इंटरनेट सेवा सस्पेंड करने पर सवाल उठाए और सरकार पर आरोप लगाया। इसी बीच वोटों की गिनती में निर्दलीय उम्मीदवार जो कि इमरान खान के समर्थक माने जा रहे थे, वो सबसे आगे चल रहे थे। इन सब के बीच में अमेरिका ने Pakistan में चुनाव के दौरान राजनीतिक हिंसा और अभिव्यक्ति के हनन का आरोप लगाया और मोबाइल इंटरनेट सेवा सस्पेंड करने की निंदा भी की। पर आपको बता दें, यहाँ पर आखिरकार जोड़ तोड़ कर नई सरकार बन रही है और नई सरकार बनने के साथ अमेरिका के जो लॉ मेकर हैं वो बाइडेन से कह रहे हैं कि आप इस नई पाकिस्तानी सरकार को नहीं मान्यता देंगे। नई सरकार को मान्यता नहीं देंगे तो क्या होगा, अमेरिका के साथ इनका पूरा रिश्ता टूट ही जाएगा और कामकाज, उद्योग, सारी चीज़ें रुक जाएंगी। आपको बता दें, स्क्रीन पर देख सकते हैं आप किस तरीके से ट्वीट किया गया है। ये ट्वीट कांग्रेसमैन क्रेग ने किया है, जिसमें ये कहा गया है कि इतने सारे लोगों ने इसमें हस्ताक्षर किए हैं जो नहीं चाहते इस सरकार को लेकर। उनका मत ये है कि अमेरिका इसे रिकॉग्नाइज ना करे। स्क्रीन पर आप, आप इनकी पूरी डिटेल को देख सकते हैं। बाइडेन को लिखा गया ये खत है और ये एक खुला खत है जिसमें प्रेसिडेंट बाइडेन और सेक्रेटरी ब्लिंकन को ये खत लिखा गया है। इस खत में एक नंबर पर ये है कि जो नई गवर्नमेंट Pakistan में बनी है उसे रिकॉग्नाइज न किया जाए तब तक जब तक कि एक ट्रांसपेरेंट और सही तरीके से जांच नहीं होती है कि यहाँ इलेक्शन में क्या हुआ है। दूसरी चीज, Pakistan के अथॉरिटी को ये कहा गया कि जो लोग भी पकड़े गए हैं उनको फ्री स्पीच देने के लिए छोड़ा जाए और क्लियर किया जाए कि यहाँ पर जो भी ह्यूमन राइट्स के या डेमोक्रेसी को लेकर समस्याएं हुई हैं, उन सारी चीज़ों को साफ-साफ सामने रखा जाए। और अमेरिका को ये कहा गया है कि आगे चलकर किसी भी तरीके का मिलिट्री और दूसरे कोऑपरेशन को फिलहाल के लिए रोका जाए। और आपको बता दें, इस पर पीटीआई का भी जिक्र है, इमरान खान का भी जिक्र है, जिसमें ये मांग रहे हैं कि यहाँ जब तक एक पूरी साफ सुथरे तरीके से पता नहीं चल जाता है तब तक रुक, रुकना चाहिए। और यहाँ पे साइन किया हुआ है, कौन-कौन है, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, स्क्रीन पर देख सकते हैं आप, मेंबर ऑफ कांग्रेस, ये सारे जो लोग हैं इन्होंने यहाँ पर इस चीज़ को लेकर हामी भरी है कि हाँ जी यहाँ पर जांच होनी चाहिए, जांच के बाद ही कोई फैसला होना चाहिए। अब इससे आपको क्या लगता है, क्या अमेरिका रुक जाएगा और क्या अमेरिका यहाँ पर इस सरकार के साथ आगे नहीं बढ़ेगा? तो यहाँ पर आप गलत हैं। आपको बता दूं अमेरिका यहाँ आगे बढ़ेगा। इसका एक बड़ा एग्जाम्पल देखिए, पीटी प्रॉफिट की ये खबर, अमेरिका कहीं ना कहीं पाकिस्तान के साथ आईएमएफ इंगेजमेंट को शुरू करवा रहा है ताकि रिश्ते स्टेबल बने रहें। अब इसका साधारण अर्थ क्या है? साधारण अर्थ इसका ये है कि अमेरिका ये श्योर कर रहा है कि पाकिस्तान को सुविधाएं मिलती रहे, आईएमएफ से कर्जा मिले। अब पाकिस्तान को कर्जा क्यों मिलने देना चाहता है? तो साफ सी बात है, अमेरिका भी चाहता है कि भारत के पड़ोस में पाकिस्तान पूरी तरीके से जिंदा रहे। जब तक पाकिस्तान जिंदा रहेगा, भारत को काउंटर करने के लिए उसे एक देश की जरूरत होगी। अमेरिका का सिद्धांत हमेशा से ऐसा ही रहा है। ऐसे में वो पाकिस्तान को पूरी तरीके से तबाह होने नहीं देगा। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक खबर देख सकते हैं आप, जिस खबर में ये कहा जा रहा है कि भारत और सऊदी अरब के बीच में पावर लिंक स्थापित करने के लिए सारी योजनाएं चल रही हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरीके से भारत ने स्टडी करना शुरू कर दिया है ताकि समंदर के नीचे से पावर लिंक सऊदी अरब को भेजा जा सके। वहीं दूसरी तरफ सऊदी अरबिया का जो विजन 2030 है, इसने पूरा का पूरा भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों के लिए खजाना ही खोल दिया है। और ये एक ऐसा समय है जब पाकिस्तान को छोड़कर सऊदी अरब भारत की तरफ देख रहा है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सऊदी अरब की कंपनी ने किन बड़े-बड़े प्रोजेक्ट को भारत के कई सारे संस्थानों को दिया है, जहां एल एन टी इसे एक आठ दशमलव चार बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट मिला है, जिसके तहत इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए। तो वहीं दूसरी तरफ रियाद मेट्रो प्रोजेक्ट मिला है, जिसमें कई सारे देशों की कंपनियां हैं, एल एन टी भी है इसमें, और ये करीब छः दशमलव सात बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है। तो वहीं एस्सार ग्रुप इन्हें मिला है स्टील प्लांट के लिए और ये है चार दशमलव पाँच बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट। इसके अलावे फिर से एल एन टी को मिला है 600 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट, जो कि एक एनर्जी जनरेशन और पावर यूटिलिटी बनाने का है। वेल्सपुन कॉरपोरेशन इसे मिला है 370 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट, जो कि यहाँ पर स्टील पाइप्स को सप्लाई करेगा। इतने सारे प्रोजेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं सऊदी अरब की तरफ से भारत को। 2030 के लिए ऐसा बताया जा रहा है कि पूरा भारत को एक अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिल रहा है भारतीय कंपनियों को। और इसके अलावे अभी एक और मास्टर स्ट्रोक बाकी है और उसमें ये दिख रहा है कि भारत की ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का डंका पूरी दुनिया में बज रहा है। इसकी बेहतरीन क्वालिटी को देखते हुए कई देश इसे अपने बेड़े में शामिल करने के लिए दिलचस्पी दिखा रहे हैं। हाल ही में ब्रह्मोस मिसाइल के लिए फिलीपींस ने भारत सरकार के साथ खास बातचीत की थी। भारत के इस ब्रह्मास्त्र के लिए अब पश्चिम एशिया और उत्तरी अफ्रीका के देश भी आगे आ रहे हैं। ये डिमांड खासकर फाइटर जेट द्वारा दागे जाने वाले ब्रह्मोस मिसाइल में देखी जा रही है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो खाड़ी देशों की तरफ से जिन मुस्लिम देशों ने ब्रह्मोस मिसाइल में दिलचस्पी दिखाई है, उसमें सऊदी अरब, यूएई का नाम प्रमुख है। हाल में इन देशों को ईरान समर्थित हूती समूहों से खतरा बढ़ा है। यही वजह है कि वो भारत की सुपरसोनिक मिसाइल में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। पिछले कुछ सालों में सऊदी अरब की सेना पर पाकिस्तान का प्रभाव काफी रहा, लेकिन मौजूदा समय में प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का झुकाव भारत की तरफ नजर आ रहा है। ऐसी स्थिति में अगर भारत और सऊदी अरब के बीच में ब्रह्मोस की डील होती है तो ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ा झटका होगा। हाल के दिनों में भारत और सऊदी अरब के बीच नजदीकियां काफी बढ़ गई है। दोनों देशों की सेनाओं ने संयुक्त युद्धाभ्यास किया है। भारत और सऊदी अरब के बीच दिन प्रतिदिन बढ़ती दोस्ती पाकिस्तान के नजरिए से बिल्कुल भी सही नहीं है। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।